नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सभी का Study adda Online classes के Youtube चैनल में स्वागत है। UPPCL Technical Helper आदि सभी के लिए अपन online test series discuss कर रहे हैं। रोजाना अपन इसी टाइम इस तरह की टेस्ट सीरीज डिस्कस करते हैं। तो आज का जो अपना टॉपिक रहने वाला है वह इलेक्ट्रिक Cell और Battery है। तो चलिए शुरू करते हैं। अपना आज का पहला क्वेश्चन इस प्रकार है। क्वेश्चन ध्यानपूर्वक पढ़े और जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। जब एक विलयन में से विद्युत धारा गुजरती है तो एक खालिस्तान प्रभाव उत्पन्न होता है। बताएं, एक विलयन के अंदर से अगर विद्युत धारा गुजरती है तो किस तरह का प्रभाव उत्पन्न होता है? ऑप्शन नंबर ए रासायनिक समतुल्य, ऑप्शन बी विद्युत अपघटन, ऑप्शन सी आयनीकरण और ऑप्शन डी रासायनिक प्रभाव। तो जल्दी से पहले क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताएं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? कुछ तरल पदार्थों में से विद्युत धारा का प्रवाह होने से क्या होता है, उसमें रासायनिक प्रभाव उत्पन्न होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number D. First question का option number D right answer होगा। चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर दो, क्वेश्चन नंबर दो आपके सामने है। रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? बताएं, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? ऑप्शन नंबर ए जनित्र, option B plate, option C cell या Battery, ऑप्शन डी मोटर। तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण को क्या कहा जाता है? तो रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने वाले उपकरण को अपन क्या बोलते हैं? Cell या Battery बोलते हैं। तो इस क्वेश्चन का सेकंड नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी। जिस कैंडिडेट ने ऑप्शन नंबर सी कमेंट किया है उसका राइट आंसर होगा। चलिए क्वेश्चन नंबर तीन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर तीन अपना इस प्रकार है, धातु के ऋणात्मक टर्मिनल से क्या जोड़ा जाता है? बताएं, धातु के ऋणात्मक टर्मिनल से क्या जोड़ा जाता है? Option number A anode, option B cathode, option C collector, option D gate, option E A और डी, ओ ए और बी दोनों। तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, धातु के ऋणात्मक टर्मिनल से क्या जोड़ा जाता है? तो धातु के ऋणात्मक टर्मिनल से क्या जोड़ा जाता है? तीन नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। धातु के ऋणात्मक टर्मिनल से कैथोड जोड़ा जाता है। चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए अगले क्वेश्चन नंबर चार की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर चार अपना इस प्रकार है, जब बिजली समान मात्रा के अलग-अलग इलेक्ट्रोलाइट्स के माध्यम से पारित होती है तो इलेक्ट्रोड पर उत्पन्न होते विभिन्न तत्वों की मात्रा उसकी रासायनिक तुल्यता के अनुपात में होती है। यह खालिस्तान में वर्णित है। यह किसके सिद्धांत, किसके नियम का कथन है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए जो है फ्लेमिंग के दाहिने हाथ का नियम, ऑप्शन बी फेराडे के पहले नियम, ऑप्शन सी लेंज के नियम और ऑप्शन डी फेराडे के दूसरे नियम। तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। तो यह किसका कथन है? फेराडे के दूसरे नियम का। दूसरा नियम क्या? फेराडे का जो दूसरा नियम है उसका एक कथन है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. चार नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number D. चलिए दोस्तों बिना देरी के हुए क्वेश्चन नंबर फाइव की ओर चलते हैं। पाँच नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, नीचे दिए गए कथन को पढ़ें और प्रश्न का उत्तर दें। कथन क्या कह रहा है? किसी भी इलेक्ट्रोड पर जमा या मुक्त किए गए पदार्थ का द्रव्यमान m आवेश Q की मात्रा के समानुपाती होता है। उपरोक्त कथन निम्न में से किस नियम से संबंधित है? तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। क्या बोल रहा है? M समानुपाती जेड आई टी, यह किसका कथन है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए जो दिया है फेराडे का पहला नियम, ऑप्शन बी फेराडे का दूसरा नियम, ऑप्शन सी रासायनिक तुल्यांक, रासायनिक समतुल्य और ऑप्शन डी Battery चार्ज होना। तो एम यहाँ क्या है? जहाँ पर मुक्त हुए पदार्थ का द्रव्यमान होता है किसमें? ग्राम में, आई विद्युत धारा एम्पियर में, समय सेकंड में, और जेड क्या है? विद्युत रासायनिक तुल्यांक। विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होता है? ग्राम प्रति कूलाम, ये भी याद रखिए। तो यह किसका कथन है? फेराडे का जो प्रथम नियम है वह है। तो पांच नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए। फेराडे का प्रथम नियम की समीकरण क्या होती है? एम समानुपाती जेड आई टी, याद रखिए। जहां जेड क्या है? विद्युत रासायनिक तुल्यांक, और इसका मात्रक क्या होता है? ग्राम प्रति कूलाम। तो चलिए पांच नंबर क्वेश्चन अपने देख लिया। अब चलिए सिक्स नंबर क्वेश्चन की तरफ। छह नंबर क्वेश्चन, आज का अपना छह नंबर क्वेश्चन इस प्रकार है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होता है? अभी अपन ने बात की थी विद्युत रासायनिक तुल्यांक के बारे में, इसे किससे डिफाइन करते हैं? जेड से। तो बताओ विद्युत रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होता है? मैंने आपको अभी बताया था। ऑप्शन नंबर ए ग्राम प्रति सेकंड, ऑप्शन बी ग्राम प्रति कूलाम, ऑप्शन सी एम्पियर सेकंड और ऑप्शन डी कूलाम प्रति ग्राम। तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं रासायनिक तुल्यांक का मात्रक क्या होगा। तो क्या होता है? ग्राम प्रति कूलाम रासायनिक तुल्यांक का मात्रक होता है, इसे जेड से दर्शाते हैं। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number B.
चलिए अब क्वेश्चन नंबर सात, क्वेश्चन नंबर सेवन अपना इस प्रकार है, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। सात नंबर क्वेश्चन, इलेक्ट्रोलाइसिस के संबंध में फैराडे के पहले नियम को खालिस्तान के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। अभी अपन ने यह क्वेश्चन डिस्कस किया था क्वेश्चन नंबर फाइव के अंदर, उसमें मैंने आपको फैराडे के पहले नियम की समीकरण बताई थी। अगर याद है तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, याद नहीं है तो एक बार फिर से अपन डिस्कस कर लेते हैं। फैराडे के प्रथम पहले नियम की समीकरण, जहां एम क्या होता है, एम इसके अंदर क्या होता है, मुक्त हुए पदार्थ का द्रव्यमान ग्राम के अंदर, और जेड क्या होता है, विद्युत रासायनिक तुल्यांक, आई विद्युत धारा एम्पियर में, और टी समय सेकंड में। तो फैराडे के प्रथम नियम की समीकरण इसमें से कौन सी होगी, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। तो फैराडे के प्रथम नियम की समीकरण क्या होती है, M equal Z I T. तो ऑप्शन नंबर ए इसका क्या हो गया, राइट आंसर हो गया। सात नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हुआ, ऑप्शन नंबर ए। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए क्वेश्चन नंबर एट देख लेते हैं। आठ नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, विद्युत लेपन अर्थात इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद्युत धारा के निम्नलिखित प्रभाव का एक परिणाम है। बताएं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद्युत धारा के निम्नलिखित प्रभाव का एक परिणाम है। ऑप्शन नंबर ए तापन प्रभाव, ऑप्शन बी चुंबकीय प्रभाव, ऑप्शन सी रासायनिक और ऑप्शन डी प्रकाशिक प्रभाव। तो आठ नंबर क्वेश्चन का जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, इलेक्ट्रोप्लेटिंग विद्युत धारा के किस प्रभाव का परिणाम है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर जो इलेक्ट्रोप्लेटिंग है वह विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव का परिणाम है। तो ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग, चलिए नौ नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का नौ नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, Battery में किसी पदार्थ के रासायनिक समकक्ष वजन को निर्धारित खालिस्तान से किया जा सकता है। बताएं, Battery में किसी पदार्थ के रासायनिक समकक्ष वजन को निर्धारित खालिस्तान से किया जा सकता है। ऑप्शन नंबर ए फैराडे के इलेक्ट्रोलिसिस का नियम, ऑप्शन बी अन्योन्य प्रेरण, अन्योन्य प्रेरण, ऑप्शन सी लेंज का नियम और ऑप्शन डी फैराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम। तो जल्दी से नौ नंबर क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताएं क्या होता है। M one upon W one equal M two equal M two upon W two. तो बताओ, Battery की के किसी पदार्थ के रासायनिक समकक्ष वजन का निर्धारण खालिस्तान से किया जाता है, किस नियम से किया जाता है? फैराडे के इलेक्ट्रोलाइसिस नियम के द्वारा। और फैराडे का इलेक्ट्रोलाइसिस नियम का फॉर्मूला क्या होता है? W M one upon W one equal M two upon W two, जहां एम क्या है? इलेक्ट्रोड पर मुक्त हुए पदार्थ का द्रव्यमान ग्राम के अंदर, और डब्लू क्या है? पदार्थ का रासायनिक तुल्यांक। तो चलिए नौ नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A.
चलिए बिना देरी के हुए क्वेश्चन नंबर दस, आज का दस नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है। जल्दी से दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर कमेंट करके बताएं। एक इलेक्ट्रोड में विद्युत प्रवाह है, एक इलेक्ट्रोड में विद्युत प्रवाह है खालिस्तान के माध्यम से प्रवाहित होता है, बताएं। Option number A electron, option B परमाणु, ऑप्शन सी धनात्मक और ऋणात्मक आयन, ऑप्शन डी अणु, ऑप्शन ई नाभिक। एक इलेक्ट्रॉन में विद्युत प्रवाह खालिस्तान के माध्यम से प्रवाहित होता है। जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। यह क्वेश्चन Technical Helper भर्ती के अंदर 27 अगस्त 2018 को थर्ड शिफ्ट में पूछा गया क्वेश्चन है। अगर आप Technical Helper और UPPCL या अन्य किसी टेक्निकल एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो यह टेस्ट सीरीज़ आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहने वाली है। रोज़ाना अपन इसी टाइम इस तरह की टेस्ट सीरीज डिस्कस करते हैं। तो अगर आप हमारे YouTube channel study adda online classes पे नए हो तो जल्दी से हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक शेयर करें। तो बताओ दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इलेक्ट्रोलाइट में विद्युत प्रवाह धनात्मक से ऋणात्मक आयन के कारण होता है। किसी सेल द्वारा विद्युत धारा पॉजिटिव सिरे से नेगेटिव सिरे की ओर प्रवाहित होती है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? एक इलेक्ट्रोलाइट में विद्युत धारा का प्रवाह धनात्मक और ऋणात्मक आयन के कारण होता है। दस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number C. चलिए बिना देरी किए हुए क्वेश्चन नंबर ग्यारह, क्वेश्चन नंबर ग्यारह, फेराडे के विद्युत अपघटन के दूसरे नियम के अनुसार विद्युत की समान मात्रा द्वारा मुक्त किए गए विभिन्न पदार्थों के आयनों का द्रव्यमान उसके खाली स्थान के समानुपाती होता है। जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए रासायनिक तुल्यांक भार, ऑप्शन बी फेराडे स्थिरांक, ऑप्शन सी इलेक्ट्रोड के आकार और ऑप्शन डी पश्च विद्युत वाहक बल। तो फॉर्मूला क्या होता है? M equal Z I T, अपन ने अभी डिस्कस किया था। तो बताओ फेराडे के विद्युत अपघटन के दूसरे नियम के अनुसार विद्युत की समान मात्रा द्वारा मुक्त किए गए विभिन्न पदार्थों के आयनों का द्रव्यमान उसके किसके समानुपाती होता है? रासायनिक तुल्यांक भार के समानुपाती होता है। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. चलिए बिना देरी किए हुए अगला क्वेश्चन नंबर बारह, आज का क्वेश्चन नंबर बारह अपना इस प्रकार है। इलेक्ट्रोप्लेटिंग किस सिद्धांत पर काम करती है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। इलेक्ट्रोप्लेटिंग किस सिद्धांत पर कार्य करती है? ऑप्शन नंबर ए फेराडे का विद्युत चुंबकीय प्रेरण का नियम, ऑप्शन बी फेराडे का विद्युत अपघटन का नियम, ऑप्शन सी ऊष्मा के संरक्षण का नियम, ऑप्शन डी रासायनिक ऊष्मा के संरक्षण का नियम। तो बताओ जल्दी से आंसर कमेंट करके, इलेक्ट्रोप्लेटिंग किस सिद्धांत पर काम करती है?
तो फेराडे का जो विद्युत अपघटन का नियम है उसके ऊपर क्या होता है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग काम करती है। तो इस बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी, फेराडे का विद्युत अपघटन का नियम। चलिए क्वेश्चन नंबर तेरह, आज का तेरह नंबर क्वेश्चन इस प्रकार है, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। एक विद्युत, एक धातु, सॉरी, एक धातु पर दूसरी धातु के निक्षेपण की प्रक्रिया को किस रूप में जाना जाता है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए विद्युत लेपन, ऑप्शन बी विद्युत परिष्करण, ऑप्शन सी विद्युत मुद्रण, ऑप्शन डी विद्युत धातुक्रम। तो तेरह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जल्दी से आप हमें कमेंट करके बताएं। एक धातु से दूसरी धातु का निक्षेपण की प्रक्रिया को किस रूप से जाना जाता है? तो किस रूप में जाना जाता है? विद्युत लेपन। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का क्या हो गया? Right answer. चलिए दोस्तों बिना देरी किए हुए क्वेश्चन नंबर चौदह, विद्युत अपघटन इलेक्ट्रोलिसिस के पहले नियम के अनुसार मुक्त हुए या संचित हुए पदार्थ का द्रव्यमान होता है। जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। पहला नियम क्या होता है? एम एम समानुपाती I T. Option number A विद्युत आवेश की मात्रा के सीधे अनुपातिक, ऑप्शन बी विद्युत आवेश की मात्रा के व्युत्क्रमानुपाती, ऑप्शन सी विद्युत आवेश की मात्रा के बराबर और ऑप्शन डी संयोजकता के सीधे समानुपातिक। तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। इलेक्ट्रोलिसिस के प्रथम नियम के अनुसार मुक्त हुए या संचित हुए पदार्थ का द्रव्यमान क्या होता है? विद्युत आवेश की मात्रा के सीधे समानुपाती होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए। चलिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, फेराडे के नियमों के अनुसार एक इलेक्ट्रोड पर जमा पदार्थ का द्रव्यमान किसके अनुपातिक होता है? बताएं। फेराडे के नियम के अनुसार एक इलेक्ट्रोड पर जमा पदार्थ का द्रव्यमान किसके अनुपातिक होता है? तो क्या होता है? एम समानुपाती I T, M समानुपाती क्यू भी होता है। तो बताओ जल्दी से आंसर कमेंट करके। ऑप्शन नंबर ए केवल धारा के, ऑप्शन बी विद्युत रासायनिक तुल्यांक और समय के, ऑप्शन सी विद्युत रासायनिक तुल्यांक और विद्युत की मात्रा के, ऑप्शन डी केवल वोल्टता और धारा के। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? विद्युत रासायनिक तुल्यांक और विद्युत धारा की विद्युत की मात्रा के। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number C. Faraday के नियम के अनुसार इलेक्ट्रोड पर जमा पदार्थ का द्रव्यमान विद्युत रासायनिक तुल्यांक और विद्युत की मात्रा के समानुपाती अनु, अनुपाती होता है। चलिए क्वेश्चन नंबर सोलह, रासायनिक, क्वेश्चन नंबर सोलह, विद्युत रासायनिक किसके समतुल्य होते हैं? बताएं।
विद्युत रासायनिक किसके समतुल्य हैं? ऑप्शन नंबर ए, बिजली की इकाई मात्रा द्वारा मुक्त कराए गए तत्व का द्रव्यमान। ऑप्शन बी, तत्व के परमाणु भार का हाइड्रोजन के परमाणु भार के अनुपात। ऑप्शन सी, संयोजकता के लिए परमाणु भार का अनुपात। और ऑप्शन डी, हाइड्रोजन के परमाणु भार का तत्व के परमाणु भार के अनुपात। तो विद्युत रासायनिक किसके समतुल्य होते हैं? तो किसके होते हैं? बिजली की इकाई मात्रा द्वारा मुक्त कराए गए तत्व का द्रव्यमान। तो 16 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. अगर आपको हमारी यह टेस्ट सीरीज पसंद आए तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ इस टेस्ट सीरीज का लिंक अधिक से अधिक शेयर करें। चलिए बिना देरी किए हुए 17 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। एक आवेशित सेल में धनात्मक आवेश खालिस्तान होता है। एक आवेशित सेल में धनात्मक आवेश खालिस्तान होता है। ऑप्शन नंबर ए धनायन, ऑप्शन बी ऋणायन, ऑप्शन सी न्यूक्लियस और ऑप्शन डी परमाणु, ऑप्शन ई अणु। तो बताएं, एक आवेशित सेल में धनात्मक आवेश क्या होता है? धनायन होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. 17 number question का राइट आंसर क्या हुआ? Option number A. चलिए दोस्तों क्वेश्चन नंबर 18 देख लेते हैं। 18 नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए एक बफिंग मशीन की गति क्या होनी चाहिए? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए कम, ऑप्शन बी उच्च, ऑप्शन सी मध्यम, ऑप्शन डी ए और बी दोनों, ऑप्शन ई बी और बी या सी। बताओ, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए एक बफिंग मशीन की गति क्या होनी चाहिए? तो क्या होनी चाहिए? उच्च होनी चाहिए। और इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए क्या यूज, कौन सी सप्लाई यूज की जाती है? डीसी सप्लाई। तो 18 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number B. इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए बफिंग मशीन की स्पीड क्या होनी चाहिए? उच्च होनी चाहिए। चलिए क्वेश्चन नंबर 19 देख लेते हैं। आज का 19 नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, निकल प्लेटिंग के लिए एनोड किसका बना होता है? जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। ऑप्शन नंबर ए जो है निकल क्रोमियम, ऑप्शन बी शुद्ध निकल, ऑप्शन सी निकल का हाइड्रेट स्वरूप, ऑप्शन डी निकल आयरन और option E cobalt. Nickel plating के लिए एनोड किसका बना होता है? तो किसका बना होता है? इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए कौन सी सप्लाई यूज की जाती है? डीसी सप्लाई, ये भी याद रखिए। और निकल प्लेटिंग के लिए क्या यूज करते हैं अपन? शुद्ध निकल धातु। तो ऑप्शन नंबर बी शुद्ध निकल धातु का एनोड प्रयोग किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। चलिए आज का बीस नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, जल्दी से बीस नंबर क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके बताएं। कॉपर इलेक्ट्रोडों का प्रयोग किसके, कॉपर इलेक्ट्रोडों का प्रयोग करके कॉपर सल्फेट के जलीय घोल के विद्युत अपघटन से मिलता है, बताएं। ऑप्शन नंबर ए कैथोड पर कॉपर और एनोड पर ऑक्सीजन, ऑप्शन बी एनोड पर कॉपर कैथोड पर ऑक्सीजन, ऑप्शन सी कैथोड पर कॉपर और एनोड घुलकर कॉपर देता है, और ऑप्शन डी कैथोड पर हाइड्रोजन और एनोड पर ऑक्सीजन। बताएं कॉपर इलेक्ट्रोडों का प्रयोग करके कॉपर सल्फेट के जलीय घोल में विद्युत अपघटन से अपने को क्या मिलता है? तो कैथोड के ऊपर अपने को क्या मिलता है? हाइड्रोजन मिलता है, और एनोड पर क्या मिलता है? ऑक्सीजन मिलता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number D. बीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D. चलिए ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन, इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए बिजली की सप्लाई होनी चाहिए। इलेक्ट्रोप्लेटिंग के लिए बिजली की सप्लाई होनी चाहिए, तो किस तरह की बिजली सप्लाई पे इलेक्ट्रोप्लेटिंग होता है? अपन ने काफ़ी बार डिस्कस किया है। तो किस पे होता है? डीसी सप्लाई पे। तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number B. चलिए बाईस नंबर क्वेश्चन, इलेक्ट्रोप्लेटिंग शुरू करने से पहले कौन सा कार्य अवश्य किया जाना चाहिए? बताएं। ऑप्शन नंबर ए सफाई, ऑप्शन बी चमकाना, option C buffing, option D soldering और ऑप्शन ई यह सब। बताओ इलेक्ट्रोप्लेटिंग शुरू करने से पहले कौन सा कार्य अवश्य किया जाना चाहिए? तो इलेक्ट्रोप्लेटिंग शुरू करने से पहले अपने को क्या करना चाहिए? धातु की सफाई की करनी चाहिए। तो बाईस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. चलिए ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन, किसी द्रव माध्यम में विद्युत प्रवाह करने पर होने वाले रासायनिक परिवर्तनों की प्रक्रिया को खालिस्तान कहा जाता है। बताएं। किसी द्रव माध्यम में विद्युत प्रवाह पर होने वाले रासायनिक परिवर्तनों की प्रक्रिया को खालिस्तान कहा जाता है। Option number A electrolysis, option B आसन कनेक्शन, ऑप्शन सी विद्युत धारा, ऑप्शन डी फेज कनेक्शन। तो ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? किसी द्रव द्वारा माध्यम में विद्युत प्रवाह करने पर होने वाले रासायनिक परिवर्तनों को अपन क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइसिस बोलते हैं। तो ट्वेंटी थ्री नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A.
चलिए बिना देरी किए हुए 24 नंबर क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। आज का 24 नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है। अपन रोजाना लगभग 30 क्वेश्चन डिस्कस करते हैं 30 मिनट के अंदर। पानी के इलेक्ट्रोलाइसिस की प्रक्रिया में क्या होता है? ऑप्शन नंबर ए कैथोड पर ऑक्सीजन कलेक्ट होता है, ऑप्शन बी एनोड पर हाइड्रोजन कलेक्ट होता है, ऑप्शन सी एनोड पर ऑक्सीजन कलेक्ट होता है, ऑप्शन डी कैथोड पर दोनों गैस कलेक्ट होती है, ऑप्शन ई केवल वाटर वेयर प्रोड्यूस होता है। तो बताएं पानी के इलेक्ट्रोलिसिस की प्रक्रिया में क्या होता है, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। तो पानी की इलेक्ट्रोलिसिस प्रक्रिया में क्या होता है? एनोड पर क्या कलेक्ट होता है? ऑक्सीजन कलेक्ट होता है। तो 24 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी। इलेक्ट्रोलाइसिस की प्रक्रिया में क्या होता है? एनोड पर ऑक्सीजन कलेक्ट होता है और कैथोड पे क्या होता है? कैथोड के ऊपर हाइड्रोजन कलेक्ट होता है। अपन ने पहले ही क्वेश्चन डिस्कस किया था। तो चलिए एनोड पे याद रखिएगा ऑक्सीजन, कैथोड पे हाइड्रोजन। चलिए 25 नंबर क्वेश्चन, 25 नंबर क्वेश्चन आज का अपना, उस Battery को क्या कहते हैं जिसका आवेश विसर्जन के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है? बताएं उस Battery को क्या कहते हैं जिसका आवेश डिस्चार्ज के बाद पुनः स्थापित किया जा सकता है? ऑप्शन नंबर ए द्वितीयक Cell, ऑप्शन बी विद्युत Cell, ऑप्शन सी प्राथमिक Cell और ऑप्शन डी शुष्क Cell. तो बताएं, तो इसे क्या बोलते हैं? से, प्राइम सेकेंडरी Cell कहा जाता है। वह Cell जिसे डिस्चार्ज के बाद पुनः चार्ज किया जा सकता है, तो वह कौन से Cell होते हैं? सेकेंडरी सेल्स होते हैं। इनका ईएमएफ क्या होता है? उच्च होता है और उनकी उनको क्या है, यह उच्च दर पर विद्युत धारा प्रदान करते हैं। तो 25 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number A. अपन रोजाना काफ़ी अच्छे अच्छे क्वेश्चन डिस्कस करते हैं, तो हमारे साथ बने रहने के लिए आप सभी का धन्यवाद। चलिए 26 नंबर क्वेश्चन, सरल वोल्टेइक Battery का नेगेटिव इलेक्ट्रोड या एनोड खालिस्तान का बना होता है। जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। वोल्टेइक Battery का नेगेटिव इलेक्ट्रोड या एनोड किसका बना होता है? Option number A copper, option B zinc, option C सीसा, option D carbon, option E या इन सब। तो सरल वोल्टेइक Battery का नेगेटिव इलेक्ट्रोड अर्थात एनोड किसका बना होता है? जिंक का बना होता है। तो 26 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number B. और बताओ इस Cell का विद्युत वाहक बल कितना होता है?
सरल वोल्टेइक Battery या Cell जो है इसका विद्युत वाहक बल कितना होता है? तो इसका विद्युत वाहक बल कितना होता है? याद रखिए जीरो पॉइंट जीरो नहीं वन पॉइंट जीरो एट वोल्ट। और इसके अंदर विद्युत अपघट्य के रूप में क्या यूज करते हैं अपन? गंधक अम्ल यूज करते हैं। तो 26 नंबर क्वेश्चन अपना कंप्लीट हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। 27 नंबर क्वेश्चन, 27 नंबर क्वेश्चन, शुष्क Cell का नाममात्र वोल्टेज कितना होता है? बताएं। नाममात्र का मतलब क्या है? शुष्क Cell पर अंकित वोल्टेज कितना होता है? Option number A 1.5 volt, option B 1.8 volt, option C 2 volt, option D 2.5 volt, option E 3 volt. तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, शुष्क Cell का ईएमएफ लगभग होता है। तो 27 नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? जो शुष्क Cell है उस पर अंकित वोल्टेज कितना होता है? 1.5 वोल्ट होता है। तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। शुष्क Cell में इलेक्ट्रोलाइट के रूप में क्या यूज किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल इलेक्ट्रोलाइट के रूप में शुष्क Cell में यूज किया जाता है। शुष्क Cell होते हैं वह किस तरह के Cell होते हैं? प्राइमरी टाइप अर्थात प्राथमिक Cell की श्रेणी में शुष्क Cell आते हैं। चलिए 28 नंबर क्वेश्चन देख लेते हैं। 28 नंबर क्वेश्चन अपना इस प्रकार है, एडिसन Cell के ऋणात्मक प्लेट का निर्माण किसे किया जाता है? एडिसन Cell की नेगेटिव प्लेट का निर्माण किससे किया जाता है? ऑप्शन नंबर ए तांबा, ऑप्शन बी जस्ता, option C lead, option D iron hydroxide, option E silver oxide. तो जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं, एडिसन Cell की ऋणात्मक प्लेट का निर्माण किससे किया जाता है? तो किससे किया जाता है? आयरन हाइड्रोक्साइड से एडिसन Cell की ऋणात्मक प्लेट का निर्माण किया जाता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? Option number D iron hydroxide. चलिए बिना देरी किए हुए अगला क्वेश्चन, आज का 29 नंबर क्वेश्चन, एडिसन Cell में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है। बताएं। अपन ने अभी डिस्कस किया था एडिसन Cell की नेगेटिव प्लेट किससे बनी होती है? तो आयरन हाइड्रोक्साइड से। अब आपको पूछा है एडिसन Cell में विद्युत अपघट्य होता है। Option number A NaCl, option B HNO3, option C KOH और option D H2SO4, option E KNO3। बताएं एडिसन Cell में प्रयुक्त विद्युत अपघट्य होता है, क्या होता है?
K O H. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? Option number C. Edison cell को क्या बोलते हैं? मैं क्षारीय सेल भी कहते हैं। निकल आयरन सेल को एडिसन सेल भी कहते हैं। यह सेल काफ़ी बड़े आकार के होते हैं। चलिए आज का अपना अंतिम क्वेश्चन तीस नंबर, शुष्क सेल में डिपोलाइजर होता है, बताएं। तीस नंबर क्वेश्चन को ध्यानपूर्वक पढ़ें, जल्दी से आंसर कमेंट करके बताएं। शुष्क सेल में डिपोलाइजर होता है। Option number A ammonium chloride, option B carbon powder, option C manganese dioxide, option D zinc chloride और ऑप्शन ई सोडियम ऑक्साइड। बताएं। जो शुष्क सेल है उसमें एक जस्ते का बेलनाकार पात्र होता है और इस यह क्या काम करता है? शुष्क सेल का जो पात्र है बेलनाकार जस्ते का, यह कैथोड के रूप में कार्य करता है। और जो पात्र है उसके ठीक मध्य में क्या होता है? ये शुष्क सेल का पात्र है, उसके ठीक मध्य में एक क्या होता है? कार्बन की छड़ होती है। यह जो कार्बन की छड़ है यह क्या काम करती है? एनोड का काम करती है। पात्र किसका करता है? कैथोड का। ठीक है, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? शुष्क सेल के सेल में विद्युत डाइपोलाइजर क्या होता है? किस क्या होता है? मैग्नीन डाइऑक्साइड। शुष्क सेल में मैग्नीन डाइऑक्साइड डाइपोलाइज, डाइपोलाइजर होता है। शुष्क सेल किसमें आते हैं? प्राथमिक कैटेगरी के सेल होते हैं। तो तीस नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर सी, शुष्क सेल में मैग्नीन डाइऑक्साइड डिपोलाइजर होता है। धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ इस टेस्ट सीरीज में अंत तक बने रहने के लिए। आपका कोई सुझाव हो तो कमेंट सेक्शन में लिखना ना भूलें। कल दोबारा इसी टाइम इस तरह की एक और नई online test series के साथ हम आपके लिए हाजिर होंगे। जय हिंद, जय भारत। कल मिलते हैं दोबारा इसी टाइम।